हेलो, MISHRA CLASSES की तरफ से सभी को नमस्कार। देखिए, NTA की बहुत बड़ी मजबूरी है NEET आंसर की को लेकर के, या OMR सीट को लेकर, या रिजल्ट को लेकर के, या री NEET एग्जामिनेशन कराने को लेकर के, क्योंकि NTA को मालूम है कि अब हमारी गलतियों का पर्दाफाश हो चुका है, विस्फोट होने वाला है और NTA को NEET के स्टूडेंटों ने चारों तरफ से, NEET के स्टूडेंट, JEE के स्टूडेंट और CUET के स्टूडेंटों ने चारों तरफ से घेर लिया है। अब वो समझ नहीं पा रहा है हम कैसे अपना अगला सेफ स्टेप उठाएं। इस चक्कर में बहुत बुरा फंसा है और NTA ये भी सोचता है कि हम अगर आंसर की रिलीज़ करते हैं तो अब मेरी बात बच्चे नहीं मानेंगे। अगर किसी क्वेश्चन पर चैलेंज किया जाता है, अब बच्चे इस केस को लेकर के हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट तक पहुंचेंगे, क्योंकि आंसर शीट उसकी 100% एक्यूरेट नहीं रहती है। एक दो क्वेश्चन गलत हो जाते हैं आंसर, लेकिन NTA उन गलत आंसर को भी सही ठहराता है। लेकिन अब ऐसा नहीं हो पाएगा, क्योंकि बच्चे भी अब जाग चुके हैं कि हमारे साथ अत्याचार होता है। इसका मतलब NTA के पाप का घड़ा भर चुका है। अब निश्चित रूप से कलंक तो खैर NTA पर लग ही चुका है एग्जामिनेशन ठीक से ना करा पाने का, जो NTA भी जानता है, NEET स्टूडेंट भी जानते हैं। सरकार भले ही कुछ नहीं बोलती है, लेकिन जानती सरकार भी है सच क्या है और झूठ क्या है। तो चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें, वीडियो को अपने अपने ग्रुप पर शेयर करें और पढ़ाई आप कंटिन्यूअस रखें। जो स्टेप होगा, जो होगा फैसला वो देखा जाएगा, लेकिन पढ़ाई अपने हाथ में है। जो चीज़ अपने हाथ में है उसके ऊपर विशेष कंसंट्रेट करें और यही चीज़ हमको आगे ऊंचाइयों तक पहुंचा सकती है। तो आज इतना, फिर मिलते हैं नई जानकारी के साथ। ओके।